हेलो गाइस, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अक्षांश और देशांतर, यानी पृथ्वी पर अक्षांश और देशांतर यानी latitude और longitude कहाँ पर हैं, कैसे हैं, कैसे हम इनको डिफाइन करते हैं, इनके बारे में हम लोग जानेंगे। हम ये जानते हैं कि पृथ्वी पर अक्षांश व देशांतर पूर्व, पश्चिम, उत्तर व दक्षिण ऐसी कोई भी परिकल्पना पृथ्वी पर नहीं है। पृथ्वी पर हमें कहीं पर भी लिखा हुआ नहीं मिलता है कि ये अक्षांश है, ये देशांतर है, ये पूर्व है, ये पश्चिम है। ये सब हमारी काल्पनिक मान्यता है ताकि हम किसी स्थान की जानकारी को एक सही ढंग से प्राप्त कर पाएँ। जैसे मान लीजिए हम कहते हैं ना कि ये हमारा घर है, ये किसी और का घर है, हमारे बगल वाला घर, हमारे पूर्व वाला घर, हमारे पश्चिम वाला घर, तो ये सब क्या है, ये सब हमारी जानकारी प्राप्त करने के लिए एक दिशात्मक चीज़ें हैं ताकि हम इनको समझ पाएँ। इसी प्रकार से अक्षांश और देशांतर जो पृथ्वी पर है वो कहीं पर भी खिंची हुई नहीं है, ये सब काल्पनिक रेखाएं हैं। तो पहले हम जानते हैं अक्षांश के बारे में, अक्षांश क्या होती हैं यानी latitude. देखिए क्या होता है, कभी कभी कन्फ्यूज़न होता है हिंदी इंग्लिश वालों को कि अक्षांश और देशांतर में कन्फ्यूज़न कर जाते हैं कि अक्षांश कौन सी होती है, लेटी हुई रेखाएँ होती हैं कि खड़ी हुई रेखाएँ होती हैं। तो इस पर आप ध्यान दीजिए। देखिए पहले हम आपको अंतर बता देते हैं। एक आपने जो इंग्लिश वाले हैं उनको समझ उनको समझने के लिए क्या बताते हैं हम कि latitude जो है, latitude मतलब क्या होती है, लेटी हुई रेखाएं। जो लेटी हुई रेखाएं होंगी वो क्या होंगी, वो होंगी आपकी क्या होंगी, अक्षांश होंगी। और longitude यानी जो खड़ी हुई रेखाएं होंगी वो क्या होंगी आपकी, वो होंगी longitude. आपको पता चल गया। लेकिन जो हिंदी माध्यम वाले हैं उनके लिए अक्षांश और देशांतर, देखिए ये एक क्या बन रहा है, क्रॉस का सिंबल बन रहा है। आप एक क्रॉस का सिंबल याद रखिए जिसमें ईसा मसीह को सूली पर लटकाया गया था। अक्षांश में तीन वर्ड है यानी छोटा सा वर्ड है, देशांतर में ज़्यादा वर्ड है। तो अक्षांश में क्या होता है, छोटा आप सिंबल देखिए, छोटी लाइन देखिए और देशांतर में बड़ी लाइन देखिए। इसका मतलब अक्षांश क्या है, लेटी हुई रेखा है और देशांतर क्या है, लंबी रेखा, यानी ऊपर से नीचे की तरफ यानी उत्तर से दक्षिण की तरफ खींची हुई रेखा है। दोनों में छोटा सा डिफरेंट है, ठीक है। तो ये याद रखने के लिए बताया गया आपको। अब आते हैं हम अच्छा latitude यानी अक्षांश में। देखिए क्या होती है, पृथ्वी के भूमध्य रेखा पर अगर आपसे पूछे सबसे बड़ा latitude कौन सा होता है तो कौन सा होगा, भूमध्य रेखा वाला होगा, यानी जीरो डिग्री, जीरो जिसे हम Equator भी बोलते हैं, भूमध्य रेखा भी बोलते हैं और विषुवत रेखा भी बोलते हैं। इसके बाद कहता है पृथ्वी के भूमध्य रेखा के उत्तर से दक्षिण की से केंद्र से मापी गई कोणीय दूरी अक्षांश कहलाती है। देखिए उत्तर से दक्षिण की तरफ जब हम कोण मापते हुए चलते हैं, जैसे मान लीजिए हम ये रेखा खींच देंगे आपके सामने, ये रेखा हमने खींच दी, अभी नहीं, जैसे मान लीजिए हमने आपके सामने एक ही रेखा खींच दी, यहाँ से ये रेखा हमने खींच दी। अब यहाँ से हम जीरो अंश का कोण बनाया हमने तो Equator बन गई। एक अंश का कोण बनाएंगे यहाँ से उत्तर की तरफ तो क्या बनेगा हमारा, एक डिग्री बन जाएगा। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर बनाया, अभी फिर से हम बनाते हैं, यहाँ पर हमने बनाया अब।
मान लीजिए बीस का कोण बनाया हमने, तो यहाँ पर क्या बन गई, ये बीस डिग्री बन गई। इसी प्रकार से हम तीस अंश का कोण बनाएंगे तो क्या बन जाएगी हमारी, तीस डिग्री बन जाएगी। इसी प्रकार से नब्बे डिग्री तक जाते जाते हमारा नब्बे अंश का कोण क्या होता है यहाँ पर बन जाता है। तो नब्बे डिग्री जब हम क्या बनेंगे, ये हम कोण कहाँ बनाते हैं, सेंटर से बनाते हैं, यानी केंद्र से। कहाँ से बनाएंगे, केंद्र से बनाएंगे। देखिए अब पृथ्वी का केंद्र कहीं पर भी हो सकता है, हम यहाँ पर मान के चलते हैं क्योंकि क्योंकि ये क्या है, एक टू डी चित्र है। ये देखिए ये, ये क्या है, टू डी चित्र है। ये देखिए ये इसी प्रकार से क्या होता है, हम कोण बनाते चले जाएंगे तो अंत में क्या होएगा, नब्बे डिग्री हमारा कोण यहाँ पर बन जाएगा। ठीक है, अब देखिए इसी प्रकार से हम देखते हैं साउथ की तरफ, तो साउथ की तरफ भी क्या होती है, जीरो डिग्री, एक डिग्री, बीस डिग्री, तीस डिग्री, ऐसे ही कोण यहाँ पर क्या होते हैं, बनते हुए चले जाते हैं। अब देखिए तो ये हो गई हमारी अक्षांश रेखाएं। सबसे बड़ा अक्षांश आपसे पूछेगा तो सबसे बड़ा अक्षांश कौन सा होता है, जीरो डिग्री होता है, जो पृथ्वी के भूमध्य रेखा रीजन पर होता है। सबसे छोटा कौन सा होता है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, यानी उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव सबसे छोटा होता है। अब बात करते हैं हम जो इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। हमारे लिए इम्पोर्टेंट ये है कि रेखाओं की संख्या यानी अक्षांश संख्या कितनी होती है। देखिए अगर आपसे पूछता है अक्षांशों की संख्या कितनी है, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जीरो डिग्री एक ये है, और जीरो से एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, चार डिग्री, ऐसे तीस डिग्री, साठ डिग्री, फिर नब्बे डिग्री, यानी एक सौ अस्सी डिग्री कितने, एक सौ अस्सी डिग्री होगा। कैसे, नब्बे इस तरफ हम गए और नब्बे साउथ की तरफ गए, यानी नब्बे नॉर्थ में है और नब्बे साउथ में है, और एक हमारी कौन सी जीरो डिग्री वाली, तो कितनी हो गई, एक सौ इक्यासी हो जाती हैं। एक सौ इक्यासी अक्षांश हमारी हो जाती हैं। ठीक है, एक सौ इक्यासी अक्षांश हमारी हो जाती हैं। लेकिन अगर हमसे बात करता है अक्षांश रेखाओं की, देखिए अक्षांश की संख्या कितनी हो गई, एक सौ इक्यासी हो गई। लेकिन अगर पूछता है अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी है, तो आप देख पा रहे होंगे जीरो डिग्री सबसे बड़ा वृत्त हो गया, उसके बाद एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, चार डिग्री, ऐसे ही नब्बे डिग्री तक जब हम पहुंच जाते हैं तो नब्बे डिग्री पर एक पॉइंट रह जाता है, यानी दशमलव रह जाता है, और दशमलव कोई एक रेखा नहीं होती, उसकी कोई लंबाई चौड़ाई नहीं होती है। इस कारण यह दो रेखाएं कौन सी, एक नॉर्थ वाला एक साउथ वाला, ये दोनों हम 181 में माइनस कर देते हैं तो बचती हैं अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी, 79, 179 हमारी अक्षांश रेखाओं की संख्या बचती हैं। तो यहाँ पर ध्यान रखने की बात यह है कि अक्षांश और अक्षांश रेखाओं की संख्या पूछता है तो दोनों में क्या-क्या डिफरेंट है। ठीक है, अब बात करते हैं हम आगे। देखिए हमारे लिए जो अक्षांश रेखा है वो कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट है। एक इंपॉर्टेंट है हमारी उत्तरी गोलार्ध में साढ़े तेईस नॉर्थ है, जिसे हम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद साढ़े छाछठ वाली उत्तरी उपध्रुवी रेखा, उसके बाद दक्षिणी गोलार्ध में हम जो रेखा पाते हैं मकर रेखा, और साढ़े छाछठ साउथ वाली को बोलते हैं उपध्रुवी वृत्त रेखा।
और एक हमारे लिए इंपॉर्टेंट है भूमध्य रेखा, क्योंकि यही इन पांच रेखाओं से क्वेश्चन बनते हैं। और मेनली जो तीन रेखाएं आपकी कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा, इन तीन इन तीन रेखाओं से अधिकतर क्वेश्चन बनते हैं। अब हम बात करते हैं पृथ्वी पर जो जब एक अंश घूमती है पृथ्वी तो लगभग 111 किलोमीटर पृथ्वी क्या करती है, रोटेट कर जाती है। तो जब हम टाइम निकालेंगे तब हम इन चीज़ों को अप्लाई करेंगे, लेकिन ये सिर्फ आपको समझने के लिए है। तो बात करते हैं कर्क रेखा। कर्क रेखा क्या है? कर्क रेखा हमें पता है भारत से गुजरती है तो अन्य देशों से भी गुजरती है। भारत को लगभग दो पार्टों में डिवाइड करती है ये रेखा, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट ये है कि एशिया, अफ्रीका और अमेरिका, इन तीन महाद्वीपों से क्या होती है, ये रेखा गुजरती है। अगर हम मैप में देखें तो एशिया के कौन कौन से वे देश हैं जहाँ जहाँ से ये रेखा गुजरती है? ताइवान, चीन, म्यांमार, भारत, बांग्लादेश, ओमान, संयुक्त राज्य अमीरात और सऊदी अरब, ये थे आपके एशिया के देश। इसके बाद अफ्रीका के देश कौन कौन से हैं? मिस्र, लीबिया, नाइजर, अल्जीरिया, माली और मॉरिटानिया, ये अफ्रीका के देश हैं। और अमेरिका के यानी उत्तरी अमेरिका के देश हैं यहाँ पर, ठीक है। उत्तरी अमेरिका की हम बात कर रहे हैं, बहमास और मैक्सिको, बस यही दो देश हैं जहाँ से कर्क रेखा गुजरती है। इसके बाद हम बात करते हैं भूमध्य रेखा की। भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा या Equator एक ही चीज़ है। ये निकलती है तीन महाद्वीपों से, दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका और एशिया। दक्षिण अमेरिका के कौन कौन से देश हैं? इक्वेडोर, कोलंबिया और ब्राज़ील, ठीक है। अफ्रीका के कौन कौन से देश हैं? गैबन, कांगो, कांगो गणराज्य, दो कांगो हैं आपके अफ्रीका में, एक एक लोकतांत्रिक है, एक गणराज्य है। और युगांडा, केन्या और सोमालिया से, इन देशों से गुजरती है अफ्रीका, अफ्रीका से इन देशों से गुजरती है। और एशिया के मालदीव, इंडोनेशिया, किरिबती, साओ टोमा और प्रिंसिप, ये आपके क्या है, ये देश जो है आपके, ये आपके प्रशांत महासागर के द्वीपीय देश हैं। तो मालदीव और इंडोनेशिया, इन दोनों देशों को याद रखिएगा कि कौन-कौन महाद्वीप, कौन-कौन महाद्वीप के देश से गुजरती है। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं मकर रेखा की। तो मकर रेखा जो है, मकर रेखा कौन कौन देशों से, महाद्वीपों से गुजरती है? ये गुजरती है अफ्रीका से। देखिए यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि अफ्रीका एक ऐसा महाद्वीप है जिससे तीनों रेखाएं गुजरती हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे अफ्रीका से मकर भी गुजर रही है, भूमध्य रेखा भी गुजर रही है और आपकी कर्क रेखा भी गुजर रही है। तो ये क्वेश्चन भी पुटअप होता है क्वेश्चन एग्जाम पे। हाँ, तो अफ्रीका के कौन कौन से देश हैं? मेडागास्कर जहाँ से मकर रेखा गुजरती है, मोजाम्बिक, दक्षिण अफ्रीका, बोत्सवाना और नामीबिया। इसके बाद दक्षिण अमेरिका के कौन कौन से देश हैं? ब्राज़ील, पराग्वे, अर्जेंटीना और चिली। और ओशिनिया में आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप आता है। ऑस्ट्रेलिया के लगभग 20 से मकर रेखा गुजरती है। जैसे भारत से कर्क रेखा गुजरती है 20 से बिल्कुल, इसी प्रकार से ऑस्ट्रेलिया से मकर रेखा बिल्कुल 20 से गुजरती है। ठीक है, ये बात थी आपकी अक्षांश की। अब बात करते हैं देशांतर की। तो देशांतर रेखाएं क्या होती हैं, यानी नॉर्थ से साउथ की तरफ जो हम रेखाएं खींचते हैं, यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये नॉर्थ पोल है, उसके नीचे कहीं ना कहीं साउथ पोल होगा, सीधी सी बात है।
तो वहाँ पर हम बात करते हैं देशांतर की। देशांतर जो रेखाएं होती हैं Longitude होती हैं, यानी नॉर्थ से साउथ पोल की तरफ खींच जाती हैं। इन रेखाओं का हम अधिकतर यूज़ करते हैं समय निकालने के लिए, ठीक है। और अक्षांश और देशांतर अगर दोनों मिल जाती हैं तो दोनों मिलकर हम किसी एक स्थान का बिल्कुल एग्जैक्ट location बता सकते हैं। हाँ, तो बात करते हैं पृथ्वी पर किसी स्थानीय कोणीय दूरी पर प्रधान यामोत्तर से पूर्व पश्चिम में देशांतर कहलाती हैं। जो प्रधान यामोत्तर होती है यानी प्राइम मेरिडियन, ये आपकी देखिए प्राइम मेरिडियन रेखा है, यहाँ पर आपको देखने को मिल रही होगी। ये क्या है, ये एक प्राइम मेरिडियन रेखा है जिसे हम जीरो डिग्री बोल सकते हैं, ठीक है। जीरो डिग्री हो गई आपकी। इसके विपरीत में, जस्ट विपरीत में अगर हम कोई एक वृत्त लें, जैसे मान हम गेंद लें कोई एक ठो और वहाँ पर कहीं एक रेखा खींच दें तो जीरो डिग्री होगी। अब जीरो डिग्री के विपरीत पर जो रेखा खींचेगी वो कौन सी होगी, 180 होती है ना। अगर हम जीरो डिग्री का यहाँ पर से एंगल बनाएं तो ऐसे बना। अब इसके विपरीत में हम अगर कोण बनाएंगे तो 180 का बनेगा, है ना, ये 180 का बनेगा कोण, सीधी सी बात है। तो इसी प्रकार से जीरो डिग्री के विपरीत वाला 180 होता है। अब 180 जो रेखा है उसे हम बोलते हैं अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। जो जीरो डिग्री है उसे हम बोलते हैं अंतर्राष्ट्रीय समय रेखा, और जो 180 डिग्री है उसे बोलते हैं अंतर्राष्ट्रीय समय रेखा, ए, तिथि रेखा। 180 से हम तिथि निकालते हैं और जीरो डिग्री से समय निकालते हैं, ठीक है। हाँ, तो जो जीरो डिग्री के पूर्व में जो स्थित होते हैं देश, वहाँ पर हम पॉजिटिव करते हैं उन देशों को, क्या उन देशों का जो समय होता है ज़्यादा होता है, और जो पश्चिम में होते हैं उन देशों का समय पीछे चल रहा होता है। देशांतर रेखाओं की कुल संख्या कितनी, 360 है। देखिए अब जीरो डिग्री से हम कहाँ तक गए, जीरो डिग्री से हम 180, 180 गए यहाँ से पीछे तक और 180 यहाँ गए, तो 180 180 मिला क्या होता है, 360 हो जाता है। तो 360 कितनी है, देशांतर रेखाओं की संख्या 360 है। देशांतर रेखा क्या होती है, हर एक देशांतर रेखा पृथ्वी को लगभग दो बराबर भागों में बांट देती है, क्योंकि इनकी संख्या क्या होती है, छोटी बड़ी नहीं होती है। जबकि अक्षांश क्या हो रहे थे, उत्तरी ध्रुव पर जाने पर और दक्षिणी ध्रुव जाने पर इनकी संख्या क्या हो रही थी, इनकी जो लंबाई थी वो क्या हो रही थी, कम हो रही थी। और जबकि देशांतर रेखाओं की लंबाई हमेशा समान रहती है। बस इनमें दिक्कत ये होती है कि इनके बीच की जो दूरी होती है वो क्या होती है, वो कम होती चली जाती है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि ये जो सेंट्रल है पृथ्वी का, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर काफ़ी चौड़ाई है। लेकिन जैसे हम उत्तर द-, उत्तर की तरफ जाएं, इसी प्रकार से हम दक्षिण की तरफ जाएं, तो क्या होता है, बीच की दूरी देखिए कम होती चली जाती है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बीच की दूरी क्या हो रही है, कम होती चली, चली जा रही है और ध्रुवों पर जाकर शून्य हो जाती है। इसलिए इन्हें क्या कहते हैं, ग्रेट सर्किल बोलते हैं, कि ये सबसे बड़े वृत्त होते हैं पृथ्वी पर। और एक देशांतर के बीच की दूरी भूमध्य रेखा पर कितनी होती है, 111.32 किलोमीटर। यानी भूमध्य रेखा, यानी यहाँ की हम बात करें, बीच की बात करें पृथ्वी के, तो पृथ्वी के बीच की ये जो आपका सेंट्रल पोर्शन है, यहाँ पर क्या, यहाँ पर एक रेखा, यानी यहाँ से हम बात करें इन दो रेखाओं के बीच की दूरी कितनी होगी, 111.32 किलोमीटर होगी। लेकिन अगर हम ध्रुवों के बीच की दूरी बात करें, ध्रुवों पर, तो इनके बीच की दूरी क्या हो जाती है, कम होती चली जाती है। देखिए यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि ध्रुवों की ओर कम होती चली जाती है, ठीक है।
तो यहाँ पर हमने ये जाना अक्षांश और देशांतर क्या है। अगली वीडियो हम लोग ये जानेंगे कि जो देशांतर रेखा है, प्राइम मेरिडियन और जीरो वन एट्टी डिग्री है, इनके क्या काम है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, tata, bye bye.